हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल happy online study में। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे सभी शिफ्ट के क्वेश्चन के बारे में। 16 अक्टूबर का CHSL का एग्ज़ाम हो रहा है, किस टॉपिक से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो उस टॉपिक को आप लोग अच्छे से देख कर जाएं। निश्चित है कि आपको बहुत सारे हेल्प मिलेंगे। आप हमारे प्लेलिस्ट से भी जाकर देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। अगर पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। सबसे पहला क्वेश्चन आता है हमारा फर्स्ट शिफ्ट का, 47वें चीफ जस्टिस कौन थे? तो आपका अरविंद बोबड़े थे, शरद अरविंद बोबड़े। नेक्स्ट है, भारत रत्न की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत रत्न की शुरुआत 2 जनवरी 1954 को हुई थी। और पर्यावरण इंडेक्स में भारत का स्थान क्या है 2020 में? तो 168वां स्थान है। GST का सर्वेक्षण किसके द्वारा किया जाता है? तो वित्त मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। और पुष्यमित्र ने किस को मारकर शुंग वंश की स्थापना की थी? तो बृहदत्त को मारकर 187 ईस्वी में, 187 ईस्वी पूर्व में मौर्य वंश के राजा को मारकर शुंग वंश की स्थापना की थी। भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश राज्य कब बना? तो भाषा के आधार पर आपका आंध्र प्रदेश 1956 में राज्य बना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिहांग नदी जो अरुणाचल प्रदेश में बहती है उसे और किस नाम से जानते हैं? तो ब्रह्मपुत्र के नाम से जानते हैं, जो अरुणाचल प्रदेश और असम में बहती है। पर्यावरण में मात्रा के आधार पर दूसरे स्थान पर कौन सी गैस है? तो मात्रा के आधार पर आपका दूसरे स्थान पर ऑक्सीजन है, 20.95% है। नाइट्रोजन 78% है। राष्ट्रपति का चुनाव किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो आपका 52वां अनुच्छेद के अंतर्गत है, 52। गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तो गुरु नानक जी का जन्म आपका ननकाना साहिब में हुआ था। राज्य विधानसभा का चुनाव किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो राज्य विधानसभा का चुनाव आपका 169 के अंतर्गत आता है, आर्टिकल 169। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए किस टाइप के क्वेश्चन है। और अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिशा नामक ऐप जो लॉन्च हुई किस राज्य ने लॉन्च किया? तो आपका आंध्र प्रदेश लॉन्च किया। हुमायूं नामक पुस्तक किसने लिखी? तो गुलबदन बेगम ने लिखी। और मटकी नृत्य किस राज्य का नृत्य है? तो मध्य प्रदेश का आपका नृत्य है। नृत्य से क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में पूछा जा रहा है लगभग।
मौलिक कर्तव्य का जिक्र संविधान के किस भाग से है? तो आपका भाग 4 से है। और राष्ट्रपति अध्यादेश किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो आपका अनुच्छेद 123 के अंतर्गत आता है। अनुच्छेद से भी क्वेश्चन सभी शिफ्ट में 1-2 क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, एक क्वेश्चन तो निश्चित है। नेक्स्ट है, ब्रिडजिटलनेशन का ऑथर कौन है? तो एन चंद्रशेखरन है इसके लेखक। मालविका मित्रम किसकी रचना है? तो आपका कालिदास की रचना है। 2019 का एथलीट ऑफ the year कौन है? तो रानी रामपाल है। 2019 के ODI में सर्वाधिक रन किसने बनाया? तो रोहित शर्मा ने बनाया। असम के मुख्यमंत्री कौन है? तो असम के मुख्यमंत्री आप सर्बानंद सोनोवाल हैं। मुख्यमंत्री और ऑथर से क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं, तो आप लोग वहां से भी क्वेश्चन देख कर जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। स्पोर्ट्स से रिलेटेड भी क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। नोबेल प्राइज, भारत रत्न, ये सब टॉपिक आप लोग कवर करके जाएं। गोवा के गवर्नर कौन है? तो गवर्नर मुख्यमंत्री सारे पूछे जा रहे हैं, तो भगत सिंह कोश्यारी हैं। कपास की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी तो आपका काली मिट्टी है, जो कि काली मिट्टी में कपास की खेती की जाती है। 2019 में भौतिक के क्षेत्र में नोबेल किसे मिला? 2019 में भौतिक के क्षेत्र में नोबेल किसे दिया गया? तो 3 लोगों को दिया गया था। जो आपके ऑप्शन में होगा वो आपका राइट आंसर होगा। जिम पीपल्स और मिशेल मेयर और डीडीएर क्वेलोज को दिया गया 2019 का भौतिक के क्षेत्र में नोबेल प्राइज। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है। गोवा के गवर्नर का नाम भगत सिंह कोश्यारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विष्णु का पांचवा अवतार। विष्णु का पांचवा अवतार क्या था? तो वामन अवतार था विष्णु जी का पांचवा अवतार। 2019 का नवयुवक सांसद कौन बने? 2019 में जो सांसद बने और नवयुवक, सबसे ज़्यादा नवयुवक तो आपका तेजस्वी सूर्या, जो कि 26 वर्ष उम्र है और भाजपा से लड़े थे और 3,31,192 वोट से जीते थे 2019 में। किस स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम रखा गया? तो आपका फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली कर दिया गया है, जो कि दिल्ली में है। पौधा कार्बन और एनर्जी पूरा किससे करता है? तो आपका सूर्य के प्रकाश से करता है, वायु से कार्बन और भूमि से जल पूरा करता है। किस टाइप के क्वेश्चन थे, थोड़ा सा इसमें डाउट है तो ये आपको बता दिए। और वायु में कार्बन और भूमि से जल लेता है। एक क्वेश्चन आपका था थर्ड शिफ्ट का, तीन तरफ से घिरा पानी और एक तरफ से भूमि है तो उसे क्या कहते हैं? तो उससे हम प्रायद्वीप कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। राज्य सरकार को कौन सा पावर नहीं है? तो राज्य सरकार को आपका मनी बिल का पावर नहीं है। और लक्षद्वीप के लोक नृत्य के बारे में पूछा था, तो लक्षद्वीप का लोक नृत्य कोलकली और परिचकली है।
रघुराम द्वारा लिखे गए पुस्तक पूछा था, तो ये the third pillar how market and state level the community behind, और दूसरा था fault line how hidden fractures still threaten the world economy, और तीसरा है saving capitalism from the capitalist. तो ये पुस्तक है, आपके ऑप्शन के हिसाब से जो होगा आपका सही होगा। तो ये कुछ क्वेश्चन थे तीनों शिफ्ट का, मैक्सिमम क्वेश्चन लगभग है, और आप लोग के पास कुछ क्वेश्चन है तो कल वाले शिफ्ट में हम कभी करा देंगे। आप लोग के पास कुछ क्वेश्चन है तो हमें भेज सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, और आपके एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक।